Hello friends, Learn Computer के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के समय में Internet का इस्तेमाल कौन नहीं करता, मगर सवाल यहाँ पर यह है कि Internet की दुनिया में आपने एक वर्ड सुना होगा Intranet. तो कई लोगों को ऐसा लगता है कि Internet और Intranet दोनों एक ही चीज़ें हैं, बस इसको प्रोनाउंस करने का तरीका कुछ लोगों का Internet होता है और कुछ लोगों का Intranet. लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं ये दोनों चीज़ें अलग होती हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Internet क्या होता है और Intranet क्या होता है, यानी कि इन दोनों के बीच में क्या कुछ बेसिक Difference होता है, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Internet के सेक्शन में लिखा है कि Internet is a public network. जो Internet होता है वो एक पब्लिक network होता है, उसको दुनिया का कोई भी यूज़र, कोई भी Computer यूज़र, कोई भी स्मार्टफोन यूज़र अपने Computer में, अपने स्मार्टफोन में एक्सेस कर सकता है, क्योंकि वो एक पब्लिक network है। पब्लिक का मतलब जिसको पब्लिक यूज कर सकती है, जिसको कोई भी लोकल या फिर कोई भी यूज़र उसको आसानी से एक्सेस कर सकता है, तो उस network को हम बोलते हैं Internet, और Internet एक पब्लिक network होता है। यहीं पर अगर हम बात करें Intranet की, तो Intranet is a private network. अब दोस्तों जो Intranet होता है ये एक प्राइवेट network होता है और इसको कोई भी नॉर्मल यूज़र एक्सेस नहीं कर सकता, इसको सिर्फ वही एक्सेस कर पाएगा जिसने Internet को परचेज कर रखा होगा। तो ऐसे में दोस्तों जो Internet होता है वो एक प्राइवेट network होता है, उसको कुछ ही लोग एक्सेस कर सकते हैं और जो हमारा Internet होता है उसको कोई भी एक्सेस कर सकता है। नीचे लिखा है इट हैज़ अनलिमिटेड यूजर्स। जो Internet होता है उसके अनलिमिटेड यूजर्स हैं, पूरी दुनिया में कोई भी यूज़र आसानी से Internet को एक्सेस कर सकता है, इसीलिए Internet के अनलिमिटेड यूज़र होते हैं। लेकिन बात करें Intranet की, तो यहाँ पर लिखा है इट हैज़ लिमिटेड यूजर्स। जो Internet होता है इसके लिमिटेड यूजर होते हैं, क्योंकि ये एक प्राइवेट network होता है, तो, तो ऐसे में इसका इस्तेमाल वही लोग कर सकते हैं जिन्होंने इस network को परचेज करके रखा होता है। तो Internet जो होता है उसमें लिमिटेड यूजर्स ही होते हैं और Internet में अनलिमिटेड यूजर होते हैं। इसके बाद में अगला Difference लिखा है कि इट हैज़ लेस सिक्योर। जो हमारा Internet होता है वो कम सिक्योर होता है और जो Intranet होता है इट इज़ कम्प्लीटली सिक्योर. और जो हमारा Intranet होता है वो पूरी तरीके से सिक्योर होता है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर कम यूजर होते हैं और ये एक प्राइवेट network होता है, तो इसीलिए ये पूरी तरीके से सिक्योर माना जाता है। और जो कि Internet ये एक पब्लिक network होता है, इसमें अनलिमिटेड यूजर्स होते हैं, तो ऐसे में इसकी जो सिक्योरिटी लेवल होता है वो थोड़ा कम होता है, तो इसीलिए मान सकते हैं कि Internet की जो सिक्योरिटी होती है वो लेस होती है, कम होती है। इसके बाद में दोस्तों अगला पॉइंट लिखा है एनीबडी कैन एक्सेस इट। जो Internet होता है उसको कोई भी यूज़र आसानी से एक्सेस कर सकता है, उसका इस्तेमाल कर सकता है। यहीं पर अगर हम बात करें Intranet की, तो यहाँ पर लिखा है only members can access it. अब दोस्तों जो Internet होता है ये एक प्राइवेट network होता है, तो इसको वही एक्सेस कर सकता है जिसने इसको परचेज कर रखा होता है, जिसने इसको ख़रीदा है वही उसको केवल एक्सेस कर सकता है। इसके अलावा कोई थर्ड मेंबर, कोई थर्ड यूज़र उसको आसानी से एक्सेस नहीं कर सकता। इसके बाद में दोस्तों अगला पॉइंट लिखा है it is a huge network consisting LAN, WAN and MAN.
जो Internet होता है ये दोस्तों एक बहुत बड़ा network होता है, it's a huge network. इसके अंदर दोस्तों लैन, मैन और वैन जैसे network, काफ़ी सारे network होते हैं, काफ़ी सारे लैन network होते हैं, मैन network होते हैं। तो ये सारे network कंसिस्ट करते हैं Internet के अंदर। और अगर हम बात करें Internet की तो यहाँ पर लिखा है whereas intranet consist LAN type networks only. जो दोस्तों Intranet होता है ये कम्प्लीटली डिपेंडेंट होता है लैन network के ऊपर। इसके अंदर जो भी यूजर कंप्यूटर्स को कनेक्ट करते हैं वो सारे लैन network के अंदर ही कनेक्ट होते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो Internet होता है वो सिर्फ लैन network के बेसिस पर काम करता है और जो Internet होता है वो पूरे लैन, वैन, मैन तीनों के बेसिस पर कार्य करता है। इसीलिए ये एक बहुत बड़ा network होता है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। इसके बाद में दोस्तों हमारा अगला पॉइंट दिया गया है Internet हैज़ नो ऑनर। जो Internet होता है उसका कोई ऑनर नहीं होता है, लेकिन जो Intranet होता है इसका ऑनर होता है। It has some owners. इसका दोस्तों ऑनर वो होता है जो इस network को परचेज करता है, जो इस network की मेंबरशिप लेता है। तो ऐसे में दोस्तों Intranet का ऑनर होता है, Internet का कोई ऑनर नहीं होता है। और दोस्तों इसके बाद में हमारा लास्ट पॉइंट लिखा है it spreads all over the world. जो Internet होता है ये पूरी की पूरी दुनिया में फैला हुआ network है, या पूरी दुनिया में आप कहीं भी जाकर के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर बात करें Intranet की तो यहाँ पर लिखा है इट्स रेंज इज़ लिमिटेड. जो Intranet होता है इसकी रेंज लिमिटेड होती है क्योंकि ये लैन network के बेसिस पर कार्य करती है। जो हमारा Internet होता है ये लैन network के आधार पर कार्य करता है, तो इसकी जो रेंज होती है वो कम होती है या कहें तो थोड़ी लिमिटेड होती है। और जो Internet होता है वो वैन network के बेसिस पर काम करता है, तो ऐसे में वो अनलिमिटेड होता है या कहें तो उसकी कोई लिमिट नहीं होती, वो ऑल ओवर द वर्ल्ड यानी कि पूरी दुनिया में फैला हुआ है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि Computer में, Internet की दुनिया में Internet क्या होता है और Intranet क्या होता है। फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, मन में कोई सवाल हो तो कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।